आंवला नवमी के दिन करें यह उपाय, नहीं होगी धन की कमी। हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि अक्षय नवमी के दिन क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, सारी जानकारी बताएंगे। विस्तार से बने रहना वीडियो के अंदर। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर देना। तो आइए शुरू करते हैं। आंवला नवमी को अक्षय नवमी भी कहा जाता है। इस दिन जप, तप, ध्यान और दान करने से अक्षय फल की प्राप्ति होती है। जीवन की सभी समस्याओं को दूर करने के लिए आंवला नवमी पर कुछ आसान से उपाय किए जा सकते हैं। आंवले के पेड़ में निवास करते हैं भगवान श्रीहरि विष्णु और आंवले के पेड़ के नीचे करना होता है भोजन। कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की नवमी को आंवला नवमी का पर्व मनाया जाता है। इसको अक्षय नवमी भी कहते हैं। मान्यता है कि इस दिन से ही त्रेता और द्वापर युग की शुरुआत हुई थी। अक्षय नवमी के दिन कुछ आसान से उपायों को करने से भगवान शिव और विष्णु का आशीर्वाद मिलता है। इस दिन आंवले के पेड़ का पूजन किया जाता है। मान्यता है कि इस दिन से पूर्णिमा तक भगवान श्रीहरि विष्णु आंवले के पेड़ में निवास करते हैं। इस दिन कुछ आसान से उपायों को करने से धन धान्य की कमी नहीं होती है और आरोग्य का फल प्राप्त होता है। इस दिन है अक्षय नवमी। साल 2023 में आंवला या अक्षय नवमी 21 नवंबर को पड़ रही है। इस दिन आंवले के पेड़ का पूजन किया जाता है। इस दिन पूजन से सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। आइए जानते हैं आंवला नवमी के दिन क्या करने चाहिए। नंबर एक, आंवले का पौधा रोपें। इस दिन घर की उत्तर दिशा में आंवले का पौधा लगाना काफी शुभ माना जाता है। अगर उत्तर दिशा में पौधा लगाना संभव न हो तो आप पूर्व दिशा में भी आंवले का पौधा रोप सकते हैं। इससे घर में सकारात्मकता आती है। नंबर दो, माता लक्ष्मी होंगी प्रसन्न। अक्षय नवमी पर माता लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए पांच कुंवारी कन्याओं को केसर युक्त खीर खिलाएं। इसके साथ ही कन्याओं को पीले या लाल रंग के वस्त्र देकर विदा करें। इसके बाद इस खीर को घर में सबसे बड़ी महिला को खिलाएं। इसके बाद पूरे घर को इस खीर को खाना चाहिए। ऐसा करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और घर में सुख और समृद्धि बनी रहती है। नंबर तीन, भगवान विष्णु को लगाएं आंवले का प्रसाद। आंवला नवमी के दिन भगवान विष्णु को आंवले का प्रसाद लगाना चाहिए। इसके साथ ही इस दिन आंवले का दान भी शुभ फल देता है।
कोशिश करें कि इस दिन आंवले के पेड़ के नीचे ब्राह्मण व जरूरतमंदों को भोजन कराएं और पूरे परिवार के साथ आंवले का सेवन करें। ऐसा करने से घर में कभी धनधान्य की कमी नहीं होती है। नंबर चार, ऐसा करने से आती है सुख और समृद्धि। ज्योतिष के अनुसार इस दिन आंवले के पेड़ की पूजा करें। इसके साथ ही इस दिन पूर्व की ओर मुख करके आंवले के वृक्ष की जड़ को ओम धात्रिये नमः मंत्र का जाप करते हुए दूध और जल से सींचें। इसके बाद वृक्ष पर हल्दी से स्वास्तिक बनाएं और विधि विधान से पूजन करें। ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि आती है और भगवान विष्णु का आशीर्वाद प्राप्त होता है। नंबर पाँच, पापों का होता है नाश। आंवले को माता के समान पोषण करने वाला माना गया है। इस दिन उपवास रखकर आंवला खाने से आरोग्य की प्राप्ति होती है। इसके साथ ही सभी पापों का नाश होता है। इस दिन पितरों का ध्यान करते हुए ऊनी वस्त्र व कंबल का दान करना चाहिए। इस दिन आप सोने चांदी की खरीदारी भी कर सकते हैं। आइए अब जानते हैं आंवला नवमी के दिन कुछ ऐसे कार्य हैं जो कि भूल से भी नहीं करने चाहिए, वरना व्यक्ति को परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो आइए जानते हैं आंवला नवमी के दिन क्या नहीं करना चाहिए। आंवला नवमी के दिन उधार लेन देन करने से बचें। ना तो इस दिन किसी से उधारी लें और ना ही किसी को भी इस दिन उधारी दें। आंवला नवमी के दिन भूल कर भी किसी वृक्ष को नहीं काटना चाहिए। आंवले के वृक्ष को तो बिल्कुल भी क्षति नहीं पहुंचानी चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके घर से लक्ष्मी जी सदा सदा के लिए चली जाती हैं। आंवला नवमी के दिन घर को गंदा ना रखें। इस दिन विशेष रूप से घर की साफ सफाई करें। आंवले के पेड़ में भगवान शिव और श्रीहरि विष्णु जी दोनों ही विराजमान रहते हैं, इसीलिए आंवला नवमी के दिन इस पेड़ के आसपास सफाई जरूर करें और इस पेड़ की जड़ में पानी दें। आज के दिन शराब, मांसाहार आदि तामसिक चीजों के सेवन से दूर ही रहें। भूलकर भी ऐसा कोई काम ना करें जिससे आपको बुरे परिणामों का सामना करना पड़े। आज के दिन आंवला वृक्ष के नीचे कोई गलत काम ना करें। आज के दिन किसी आचार्य, ब्राह्मण और संत आदि का अपमान ना करें। अक्षय नवमी के दिन किसी जीव जंतु की हत्या ना करें। वैसे यह काम तो कभी भी नहीं करना चाहिए। आंवला नवमी के दिन आंवले को गलती से भी घर से बाहर नहीं फेंकना चाहिए, चाहे वो खराब ही क्यों न हो, क्योंकि ऐसा करने से आप देवी लक्ष्मी व भगवान विष्णु की कृपा से वंचित रह जाते हैं। इतना ही नहीं, अक्षय नवमी के दिन भूल कर भी आंवले के पेड़ पर चढ़ना नहीं चाहिए। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय।